Property Gurukul चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Rajwant Singh mohali. दोस्तों, property ट्रांजैक्शन में हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है जब हम कोई property की डील करते हैं या करवाते हैं किसी की, तो किस किस चीज़ का ध्यान रखना है। हमने Cash कितना देना है, Cheque देना है, Cheque देना है तो क्यों देना है, नहीं देना तो क्यों नहीं देना, उसकी जगह हम DD कर सकते हैं। RTGS करने में क्या हमें फ़ायदा हो सकता है, क्या नुकसान हो सकता है, ये इसके ऊपर डिटेल में डिस्कस करूंगा। क्योंकि अभी हमने कोई डील की थी, उसमें हमें प्रॉब्लम आई, वो प्रॉब्लम क्या है, ये वीडियो के अंत तक बने रहो तो आपको डेफिनेटली आज बहुत बड़े एक नुक्ते की बात मिलने वाली है। ये सबसे पहले तो property ट्रांजैक्शन जब हम करते हैं, Cash जो हमारी property ट्रांजैक्शन में Cash लिमिट है वो ट्वेंटी थाउजेंड है। पहले तो ये नोट कर लो, सिर्फ बीस हज़ार रुपये तक आप Cash दे सकते हो property ट्रांजैक्शन में। ये दो हज़ार पंद्रह की नोटिफिकेशन है, तो दो हज़ार पंद्रह की नोटिफिकेशन के मुताबिक हम सिर्फ कितने, कितना Cash दे, दे सकते हैं, सिर्फ बीस हज़ार, चाहे property बीस करोड़ की लो या सौ करोड़ की लो या बीस लाख की लो या पचास हज़ार की लो, सिर्फ आप बीस हज़ार तक ही Cash दे सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं दे सकते। आगे Cheque लिखा मैंने, Cheque दे सकते हैं, ठीक है। हम कई बार हम रजिस्ट्रियों में भी Cheque लिख लेते हैं, अ, मतलब Cheque दे के रजिस्ट्री करवा लेते हैं। उसमें मैंने ये देखा है प्रैक्टिकल तौर पर कई बार प्रॉब्लम आई है कि Cheque किसी वजह से वापस हो जाता है, बाउंस हो जाता है। मैं ये भी देखा है कि लोगों का उनके बैलेंस पड़ा है, बैलेंस पड़ा होने के बाद भी कोई कई Cheque वापस हुए, कोई सिग्नेचर नहीं मिले या बैंक की तरफ से कोई प्रॉब्लम आ गई, उसकी वजह से Cheque बाउंस हो जाता है। और जब Cheque बाउंस हो जाता है तो आपका एग्रीमेंट हो या रजिस्ट्री हो, वो खतरे में पड़ जाती है। पाँच लाख रुपए का Cheque जो है बैंक, अभी कोई नई नोटिफिकेशन शायद आई है, जितना पाँच लाख एंड अबव Cheque है, आपको जाके बैंक में बताना पड़ेगा कि मैंने ये Cheque ड्रा किया है, ये Cheque पास कर देना आप, नहीं तो ये Cheque बाउंस कर देता है बैंक। कल ही हमारे साथ हुआ है, पाँच लाख रुपए का Cheque दिया हुआ, Cheque वापस आ गया, उसकी आज हमने RTGS करवानी पड़ी और नहीं तो एग्रीमेंट ही कैंसिल हो जाता। तो उसके बाद DD है, DD इक्वली गुड है, DD सबसे बेस्ट है मेरे हिसाब से। यदि हम डिमांड ड्राफ्ट बना लेते हैं उसमें हमें कोई परेशानी नहीं आ सकती। कारण क्या है? कारण ये है कि DD जो है इसके ऊपर लिखा लिखा होता है फॉर वैल्यू परसीव्ड, मतलब बैंक पैसे पहले लेके फिर आपको DD देता है। ठीक है, थोड़ा बहुत इसके ऊपर फीस लगती है, लेकिन ये कभी भी बाउंस नहीं होता।
DD जो है कभी भी बाउंस नहीं होता, इसलिए DD सबसे ज़्यादा सेफ है। अभी RTGS की बात करूंगा, बैंक में जो RTGS करते हैं हम या नेफ्ट करते हैं उसमें एक प्रॉब्लम आ सकती है। क्या प्रॉब्लम आती है? यदि वो हम, हम जो RTGS है वो रजिस्ट्री से पहले हमें करनी पड़ती है, एग्रीमेंट से पहले करनी पड़ती है। यदि हम वो एग्रीमेंट से पहले या रजिस्ट्री सेल डीड से पहले RTGS कर देते हैं, कई बार कोई पार्टी के मन में कोई गड़बड़ हो जाए, कुछ और हो जाए, हमारी रजिस्ट्री ना कराए, हमें कोर्ट में जाना पड़ेगा, कहीं और जाना पड़ेगा। RTGS में थोड़ा सा रिस्क रहता है कि हम पहले, क्योंकि पैसे पहले चले जाते हैं पार्टी के पास और रजिस्ट्री हमारी या सेल एग्रीमेंट हमारा बाद में होता है। लेकिन DD में हंड्रेड परसेंट एक हाथ लो एक हाथ दो, जो आपने Cash थोड़ा बहुत Cash देना है Cash दे दो, उसके बाद जो आपका DD है आप यदि DD दे दोगे तो डेफिनेटली आप रजिस्ट्री के मौके या जो हमारा एग्रीमेंट हो रहा है उसके मौके पर दिया जा सकता है। इसलिए मैं ये जो समझता हूँ, मेरे तजर्बे के मुताबिक Cheque से भी RTGS से भी DD सबसे बढ़िया है। Cheque में कहीं ना कहीं रिस्क रहता है, RTGS में पेमेंट देने वाले को रिस्क रहता है जो पेमेंट कर रहा है, और Cash में हम बीस हज़ार रुपये तक ही दे सकते हैं। सो इस बात का आपने ध्यान रखना है दोस्तों। Property का काम बहुत कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लोग, बहुत अच्छा पैसे कमा रहे हैं, लेकिन ये जो बातें हैं ध्यान में नहीं रखते। कई बार ज़्यादा ज़्यादा Cash दे देते हैं, उसमें हमें प्रॉब्लम आती है या Cheque बाउंस हो जाता है किसी किसी दिक्कत से। यदि रजिस्ट्री के में लिखा हुआ Cheque बाउंस हो जाए तो पार्टी रजिस्ट्री कैंसिल करवाने तक जाती है, चाहे उसमें कोई प्रोविज़न होगा या कुछ भी होगा, लेकिन हमें फिर कोर्ट में तो जाना पड़ेगा ना, कुछ और भी करना पड़ेगा, बदनामी उल्ट हो जाएगी। सो हमने ये कोशिश करना है कि DD is the best. DD जिस दिन आपने रजिस्ट्री करवानी है DD परचेज़ कर लो आप, थोड़ा बहुत पाँच सात सौ हज़ार दो हज़ार रुपये खर्चा ही है ना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप सेफ मोड पे आके खड़े हो जाते हो। आपके लिए DD बेस्ट है। जो बंदा property परचेज कर रहा है वो DD बनाने की कोशिश करो। मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ, ये प्रैक्टिकल बात इसलिए की है कि इन दिनों में दो तीन दिन पहले property को परचेज की थी, उसका Cheque बाउंस हो गया, हालांकि Cash भी उसमें अकाउंट में पड़ा था, मतलब डिपॉजिट भी पड़ा था, परंतु बैंक की कोई शर्त के मुताबिक के वो बैंक वाले कहते थे आप बैंक में आके हमें इन्फॉर्म करो कि हमने ये Cheque काटा है, तो वो इस वजह से Cheque बाउंस हो गया। दोस्तों इन बातों का ध्यान रखना। बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने आऊँगा, तब तक आप बने रहें, Property Gurukul को प्यार करें, इसी तरीके से सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबाएं। Thank you very much.